साथियों, हम लोगों ने प्रीवियस वीडियो में डिस्कस किया था charles lamb की बायोग्राफी को। अगर आप लोगों ने वो वीडियो नहीं देखी है तो उस वीडियो को ज़रूर देख लें, इसके बाद ही ये वीडियो आपको समझ आएगी। और इस वीडियो में आज हम लोग डिस्कस करेंगे ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस को, यानी कि charles lamb के ऊपर अब तक जितने भी PGT के एग्जाम में हमारे क्वेश्चन बने हैं उन क्वेश्चंस की सीरीज को डिस्कस करेंगे। और ये क्वेश्चन सीरीज लगभग वन टू फिफ्टी तक होगी और आज की वीडियो में हमारा टारगेट रहेगा एक से ट्वेंटी फाइव तक, यानी कि एक से पच्चीस तक के क्वेश्चंस को आपके साथ डिस्कस करेंगे और फिर उसकी अगली वीडियो में। चलो दोस्तों शुरू करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन हमारा ये है कि एसे ऑफ इलिया आर है, क्या है एसे ऑफ इलिया। अगर हम एसे ऑफ इलिया की बात करते हैं तो दोस्तों ये इनका क्या है, एक पर्सनल इम्प्रेशन है। अब ये पर्सनल इम्प्रेशन क्या होता है, व्यक्तिगत इम्प्रेशन के लिए बोलते हैं साथियों। इसके बाद अगला हमारा क्वेश्चन कौन सा है, तो इस वाले में, पहले वाले में कौन सा ऑप्शन सही होगा, essay of Elia are personal impressions. इनके एसे ऑफ इलिया में क्या देखने को मिलता है, ज़्यादातर इनके पर्सनल इम्प्रेशंस यानी कि व्यक्तिगत इम्प्रेशन को ही देखने को मिलता है। और सेकेंड वाला एसे ऑफ इलिया जो है वो पब्लिश कब हुआ, फिलहाल हम पहले में ही बता देते हैं। जो एसे ऑफ इलिया है एक कलेक्शन ऑफ एसेज है जो कि charles lamb के द्वारा लिखा गया और ये पहली बार आ, इसकी जो बुक थी, बुक के रूप में ये पब्लिश हुआ था 1823 में। और इसका जो सेकेंड वॉल्यूम आया था जिसका नाम था लास्ट एसेज ऑफ इलिया, जो कि पब्लिश हुआ था 1833 में दोस्तों। अब यहाँ पे समझिएगा दूसरा वाला क्वेश्चन हमारा क्या है, essays of Elia was published, publish हुआ इन कब। देखो एसे ऑफ इलिया के दो वॉल्यूम आए थे, हमने थ्योरी सेक्शन में आपको बता रखा है कि फर्स्ट वॉल्यूम और सेकेंड वॉल्यूम में इसको पब्लिश करवाया गया था। तो इसका जो फर्स्ट वॉल्यूम आया था वो 1823 में आया था एसे ऑफ इलिया का। और एसे ऑफ इलिया क्या है, is a collection of essays है। लिखा किसके द्वारा गया है, charles lamb के द्वारा लिखा गया है। पहली बार पब्लिश कब हुआ बुक के रूप में, पुस्तक के रूप में, ये 1823 को। तो बी ऑप्शन हमारा क्या होगा, सही होगा साथियों। इसके बाद नेक्स्ट हम बात करेंगे charles lamb का भारत से क्या संबंध था। तीसरा क्वेश्चन, what was, क्या था charles lamb का कनेक्शन मीन संबंध क्या था विद इंडिया, भारत के साथ। charles lamb का भारत से क्या संबंध था ये बताना है। तो बाकी ऑप्शन अपने आप पढ़ते रहिएगा, मैं जो सही वाला ऑप्शन है इसका वो एक्सप्लेन कर देता हूँ। डी वाला इसका ऑप्शन क्या है, सही है, यानी कि वह साउथ सी जो साउथ सी हाउस में क्लर्क थे, जिसमें भारत में ब्रिटिश ट्रेडिंग कंपनियों के लिए पेटेंट और दस्तावेज तैयार किए थे, यही उनका संबंध था। यानी कि ही वाज आ क्लर्क, वो एक क्लर्क थे। क्लर्क कहाँ थे? साउथ सी हाउस में। और साउथ सी हाउस में जिसने डैट जिसने जिसने किसने चार्ल्स लैम ने प्रिपेयर्ड किए पेटेंट्स को एंड डॉक्यूमेंट्स को, किसके लिए? फॉर ब्रिटिश ट्रेडिंग कंपनीज के लिए। कहाँ? इन इंडिया, भारत में। इसीलिए चार्ल्स लैम का भारत से क्या था? कनेक्शन था। तो डी वाला ऑप्शन आप क्या बनाए रखोगे? ध्यान बनाए रखोगे। अगला फोर्थ वाला क्वेश्चन कौन सा है? और थोड़ा सा एक जानकारी मैं इसी वाले क्वेश्चन में मैं दे देता हूं, क्योंकि ये यूजीसी नेट 2000 और बाकी हम जितने भी क्वेश्चन उठाए हैं ना, ये किसी ना किसी एग्जाम में पूछे हुए हैं और इसीलिए उनके आगे जिस एग्जाम में भी ये क्वेश्चन पूछे गए हैं उस एग्जाम को भी मेंशन किया है हमने। तो यहाँ पर क्या है, इसमें एक और जानकारी ले लीजिएगा कि जो चार्ल्स लैम थे वो क्लर्क तो थे ही थे साउथ सी हाउस में, और इससे पहले before a job in East India House कितने 33 इयर्स के लिए, ओके, तब वहाँ पर प्रिपेयर करते थे ये क्या पेटेंट्स और डॉक्यूमेंट्स किसके लिए? आ, ब्रिटिश ट्रेडिंग कंपनी के लिए। कहाँ? इन इंडिया में। इसीलिए इनका ये संबंध है और डी वाला ऑप्शन हमारा क्या हो जाएगा? सही हो जाएगा। फोर्थ वाला क्या कहता है? Charles Lamb in his essay, इनके अपने निबंध में, और कौन से निबंध में? In praise of chimney sweepers, most important लगा लो। और ये मोस्ट इम्पॉर्टेंट यूपी के लिए हो चाहे ना हो, बल्कि होगा, लेकिन आरपीएससी PGT में जो in praise of chimney sweeper है ना, बहुत पूछा जाता है। देखना कितने सारे क्वेश्चन आरपीएससी PGT में देखने को मिले। कहाँ से? चार्ल्स लैम के essay in praise of chimney sweepers में। कंपेयर्स करते हैं देम उनकी on their early morning, early morning की तुलना करते हैं राउंड्स टू। ओके, जरा समझ लीजिएगा इसकी कहानी क्या है। जो चार्ल्स लैम ने अपने निबंध, और निबंध कौन है, कौन सा है, उसका नाम क्या है, in praise of chimney sweepers नाम है, में अपने शुरुआती सुबह के दौरों की तुलना किससे की है? तो इसका ए ऑप्शन सही होगा, मैटिन लार्क्स। इसमें मैटिन लार्क क्या है? मैटिन लार्क्स एक्चुअली एक मत, आ, सॉरी एक चिड़िया होती है, मती लार्क्स। कौन? मटिन लार्क्स क्या होती है? एक चिड़िया होती है। तो चार्ल्स लैम अपने essay in praise of chimney sweeper में तुलना करते हैं अपने अर्ली मॉर्निंग की किससे? मतिन लार्क्स से, यानी कि ए वाला ऑप्शन हमारा सही। फिफ्थ वाले की बात करते हैं तो which of the following expression is not used.
By Lamb to describe chimney sweepers. देखो देव, ये भी चिमनी स्वीपर्स से ही आया है क्वेश्चन, और ये कहाँ पूछा गया, आरपीएससी PGT में ही पूछा गया है। तो जो आ, इसका अर्थ क्या हुआ, हिंदी मीनिंग क्या हुआ, जरा समझ लीजिएगा। मैं बताता हूँ कि चिमनी स्वीपर्स का वर्णन करने के लिए जो charles lamb के द्वारा निम्नलिखित में से किस अभिव्यक्ति का लिखा है ना, एक्सप्रेशन, फॉलोइंग एक्सप्रेशन, कौन सी अभिव्यक्ति का उपयोग नहीं किया गया है। चार ऑप्शन दिए गए, इनमें से तीन एक्सप्रेशंस का प्रयोग किया गया, लेकिन एक ऐसी अभिव्यक्ति है, एक ऐसा एक्सप्रेशन है जिसका प्रयोग इन्होंने चिमनी स्वीपर में नहीं किया है charles lamb ने, उसी को पहचान करके आपको आंसर बताना है। तो फिफ्थ वाले की अगर हम बात करते हैं तो फिफ्थ वाले में हमारा कौन सा, सेवल स्वीपर, कौन सा, डी ऑप्शन आपका क्या होगा, सही होगा। अब सेवल स्वीपर्स में सेवल क्या है, स्वीपर्स तो आपको पता चल गया होगा, सफाई करने वाला, साफ सफाई करने वाले को हम स्वीपर कहते हैं, लेकिन उसके आगे एक शब्द और लिखा है सेवल। इस सेवल का मतलब क्या होता है, बेसिकली इस सेवल का मतलब होता है काला रंग। ओके, क्या होता है, काला रंग, डार्क एकदम। नेक्स्ट, तो डी ऑप्शन पांचवें का सही है। छः नंबर पे देखिएगा, हु वाज the following, नीचे दिए गए चार ऑप्शंस दे रखे हैं। Did the critic, कौन क्रिटिक हैं, क्रिटिक का मतलब होता है आलोचक, और एक आलोचक का नाम दिया गया है यहाँ पर ह्यूज बेकर। तो जो ह्यूज बेकर हैं, कार्ल्स पुकारते हैं the prince among the English essayist. अब यहाँ से दो क्वेश्चन हमारे तैयार होते हैं कि एक तो क्वेश्चन ये तैयार होता है कि the prince among English essayist किसको कहा गया है, तो charles lamb के लिए कहा गया है, यानी कि सी ऑप्शन सही होगा। और दूसरा यहीं से क्वेश्चन ऐसे भी पूछा जा सकता है कि the prince among English essayist, ये जो कमेंट है वो कौन से क्रिटिक ने charles lamb के लिए दिया, तो उसका नाम भी पूछ लेते हैं, तो उसका नाम क्या है, ह्यूज बेकर। क्लियर है, यानी कि छः नंबर में निम्नलिखित में से किसने ह्यूज बेकर को the prince of English essayist कहा था, तो किस किसके लिए कहा था, तो charles lamb के लिए, और किसने कहा था, ह्यूज बेकर ने। इतना क्लियर हो गया। सातवां question, what lesson do the young chimney sweeper give us according to Lamb. What lesson का मतलब है कि लैम्ब के मुताबिक, लैम्ब के अनुसार कौन सा सबक, कौन सी शिक्षा do the young chimney sweeper जो होते हैं वो young chimney sweeper give us हमको देते हैं अकॉर्डिंग टू लैम्ब, लैम्ब के अनुसार।
लैम्ब के अनुसार, charles lamb के मुताबिक, okay, the young chimney sweeper जो होते हैं वो हमें क्या सबक देते हैं, कौन सी शिक्षा देते हैं, what lesson. तो यहाँ पर चार ऑप्शन दिए गए हैं, ए वाला ऑप्शन हमारा सही है, ऑफ पेशेंस, धैर्य की। काय की शिक्षा देते हैं? धैर्य की। चिमनी स्वीपर्स में से हमको क्या सीखने को मिलता है? यंग चिमनी स्वीपर्स से कौन सी शिक्षा मिलती है? धैर्य की, यानी कि हमको पेशेंस बनाए रखना चाहिए, धैर्य बनाए रखना चाहिए। अगला आठवां क्वेश्चन, the annual feast. अब एनुअल फीस्ट का मतलब क्या होता है ये भी समझिएगा। एनुअल फीस्ट का मतलब होता है जैसे वार्षिक दावत नहीं होती है feast, for the chimney sweepers के लिए बाज अरेंज की जाती है, व्यवस्था की जाती है बाई के द्वारा, इन लैम्प्स ए से, किसके द्वारा की जाती है? लैम्प के ए से, in praise of chimney sweeper में। जो charles lamb का आ, in praise of chimney chimney sweeper essay है, उसमें किसके द्वारा वार्षिक दावत का आयोजन किया जाता है, व्यवस्था की जाती है, तो किसके द्वारा की जाती है? A B R P S C P G T 2013 में पूछा गया। मैंने क्या बताया, ये इसके लिए बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट, कई सारे क्वेश्चन यहाँ से रिपीट होते हैं। तो इसका ऑप्शन एट नंबर का बताना है आपको कौन सा सही होगा, बताइए। सी वाला कौन? जेम वाइट। ये जो annual feast for chimney sweepers की बात की गई थी तो ये किसके द्वारा ऑर्गेनाइज की गई थी? वो व्यक्ति था जेम वाइट। यहाँ पर हमने आ, ये वाला देखिएगा, ये थोड़ा सा मिस यहाँ पर भरा जाएगा, ठीक है, कहाँ पे? यहाँ पे भरा जाएगा, यानी कि दी एनुअल फीस्ट, फिर से मैं रिपीट कर देता हूँ नहीं तो आप कंफ्यूज हो जाओ। दी एनुअल फीस्ट जो होती है, एनुअल फीस्ट का मतलब वार्षिक दावत, किसके लिए? फॉर द चिमनी स्वीपर्स के लिए। बाज अरेंज्ड व्यवस्था की जाती है, किसके द्वारा? बाई के द्वारा। तो उस व्यक्ति का आपको इसमें नाम बताना है किसके द्वारा की जाती है, तो वो व्यक्ति होता है, अगर आपने in praise of chimney sweeper को पढ़ा है इस ऐसे को charles lamb के, तो आपको पता होगा कि उसमें वो कौन व्यक्ति होता है जिसके द्वारा चिमनी स्वीपर्स की एनुअल फीस्ट को अरेंज किया जाता है, तो वो व्यक्ति होता है जेम वाइट। कौन? सी ऑप्शन हमारा सही होगा, जेम वाइट। दोस्तों नौ नंबर की बात करते हैं तो जी चिमनी स्वीपर्स रेफर्ड किया जाता है टू किसके लिए? By Charles Lamb are. यहाँ पर ज़रा समझने लायक बात यह है कि जो charles lamb के द्वारा संदर्भित या रेफर्ड किया गया है यहाँ पर चिमनी स्वीपर्स के लिए, वो क्या है? तो देखो यहाँ पर चार ऑप्शंस दिए हैं, चार ऑप्शंस में से एक ऑप्शन हमारा सही है, तो कौन सा, यानी कि टेंडर नॉविस। अब ये, अ, टेंडर नॉविक्स क्या होता है, ये एक्चुअली टेंडर नौसिखिए बोला जाता है, यानी कि सी ऑप्शन क्या होगा। और इसमें नॉविसिस जो होता है इसका अर्थ होता है नौसिखिया। क्या होता है इसका अर्थ? नौसिखिया। दोस्तों यहाँ पर charles lamb क्या करते हैं, रेफर करते हैं किसको, द चिमनी स्वीपर्स को। किसमें इनका एक निबंध आया था प्राइज ऑफ चिमनी स्वीपर, ये कब आया था, 1823 में, जो इनका एसे ऑफ कलेक्शन था, एसे ऑफ इलिया, उसी में एज टेंडर नॉविसेस के रूप में। Who were, और इसमें ये जो कौन होता है, who were not attractive, बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव नहीं होता है, but blooming through their first negritude के द्वारा ये क्या करता है, अपने आप को ब्लूम करता है। ओके, और maternal washing not quite affected, तो ये सब चीज़ें इसमें दिखाया जाता है फ्रॉम the चीक के लिए। और इस तरीके से जो ऑप्शन हमारा ठीक होता है वो कौन सा, टेंडर नॉविस, यानी कि टेंडर नौसिखिए, सी वाला ऑप्शन सही होगा। 10 नंबर की बात करें, हु इज कॉल्ड, कौन कहलाता है the prince among English essayist. हमने क्या बताया था कि कौन कहलाता है, charles lamb, और ये कमेंट कौन से क्रिटिक ने किया था वो आपको कमेंट बॉक्स में करके बताना है दोस्तों। फिर मैं रिपीट करता हूँ, who is called the prince among English essayist, ये किसके लिए कहा गया, ये कमेंट किसको दिया गया, तो charles lamb के द्वारा दिया गया। लेकिन दिया किसने है ये मैं प्रीवियस, आ, अभी अभी बता भी चुका हूँ। बस आपको बिना बैक जाए, यानी कि ईमानदारी से पीछे बैक करके वीडियो नहीं देखोगे और आपको उस व्यक्ति का नाम कमेंट बॉक्स करके बताना है कि वो व्यक्ति कौन था जिसने charles lamb को the prince among English essayist कहकर पुकारा। 11 नंबर की अगर हम बात करते हैं तो which of the following essays is not written by Charles Lamb. चार ऑप्शन दिए गए हैं, चार ऑप्शन में से कौन सा ऑप्शन ऐसा है जो charles lamb के द्वारा नहीं लिखा गया, तो वो कौन सा है, ऑफ स्टडीज। दोस्तों किसकी बात करेंगे, ऑफ स्टडीज, फिर किसके द्वारा लिखा गया है, ये सर फ्रांसिस बेकन के द्वारा लिखा गया है। और सर फ्रांसिस बेकन को फादर ऑफ इंग्लिश एसेस्ट कहा जाता है, ध्यान रखिएगा। कन्वलसेंस ये इन्हीं का है, इम्परफेक्ट सिंपैथीज और अ बैचलर कंप्लेंट, ये तीनों एसेज किसके हैं, charles lamb के हैं दोस्तों। लेकिन ऑफ स्टडीज इनका नहीं है। charles lamb का एक बार हमें ये बता दीजिएगा कि charles lamb का जन्म कब हुआ, 1775 में, और charles lamb की मृत्यु कब हो जाती है, 1834 में। ये क्या होते हैं, एक इंग्लिश राइटर और एसेस्ट होते हैं, लेकिन इनके कैरियर की शुरुआत एज आ पोइट होती है, ध्यान रखिएगा, ठीक है।
अगला question, which of the following, नीचे दिए गए कौन बात चार्ल्स लैम्ब के वेरी गुड फ्रेंड, बहुत अच्छे दोस्त हैं। तो नीचे चार ऑप्शन दिए गए हैं, चार ऑप्शंस में से आपको बताना है कि इनमें से कौन सा चार्ल्स लैम्ब का वो बहुत अच्छा दोस्त है। निम्नलिखित में से कौन चार्ल्स लैम्ब का बहुत अच्छा दोस्त था, तो वो कौन था? S T Coleridge. S T Coleridge के साथ इनकी आ, कॉलेज के ज़माने से ही दोस्ती थी। तो हम यहाँ पर कहेंगे कि Charles Lamb was a life long friend of S T Coleridge. Okay, and and बहुत ज़्यादा बड़े प्रशंसक भी थे, डिफेंडर भी थे ऑफ the poetic creed के रूप में ऑफ वर्ड्सवर्थ। ठीक है, तो किसका ऑप्शन कौन सा सही होगा हमारा? S T Coleridge. अगला तेरह नंबर पे देखो, इन विच मैगजीन, कौन सी मैगजीन में did did essays sorry Lamb's essay, Lamb के एसे निबंध फर्स्ट टाइम अपीयर्ड, ए PGT 2013 में पूछा गया कि चार्ल्स लैम्ब के जो एसे थे वो सबसे पहली बार कौन सी मैगजीन में छपे थे। फिर रिपीट कर देता हूँ, चार्ल्स लैम्ब के निबंध सबसे पहली बार किस पत्रिका में छपे थे? तो चार ऑप्शंस में से एक ऑप्शन का चुनाव करिए, कौन सी पत्रिका में छपे थे? तो लंदन मैगजीन में। किसमें? लंदन मैगजीन, यानी कि बी ऑप्शन हमारा क्या होगा, सही होगा। ओके, अब लंदन मैगजीन के बारे में अगर हम बात करें तो इनका जो वर्क छपा था वो एसे ऑफ एलिया, जो कि 1823 में, और इसका एक सेकेंड वॉल्यूम आया था लास्ट एसेज ऑफ एलिया के नाम से, और ये इसके 10 साल बाद पब्लिश करवाया गया था 1833 में। लेकिन इन एसेज को इस आ, इन एसेज को इन्होंने 1820 से 1825 के बीच में लिखा और लिख कर के सभी एसेज को कलेक्शन किया। कलेक्शन करने के बाद इनको टू वॉल्यूम्स में पब्लिश करवा दिया गया। पहला वॉल्यूम इसका आया था एसे ऑफ एलिया 1823 और दूसरा वॉल्यूम इसका 10 साल बाद पब्लिश करवाया गया था 1833 में दोस्तों। तो अब क्लियर हो गया। और कहाँ छपते थे? लंदन मैगजीन में छपते थे, ध्यान रखिएगा। अच्छा, उस समय आपको क्वेश्चन ये है कि उस समय लंदन मैगजीन के एडिटर कौन थे, आपको ये बताना है दोस्तों, कमेंट बॉक्स में करके बताइएगा। Next 14 point, Charles Lamb started, Charles Lamb ने शुरू किया हिज लिटरेरी कैरियर, अपने लिटरेरी कैरियर को एज किस रूप में शुरू किया। यही बात अभी अभी हम डिस्कस किए थे कि जो चार्ल्स लैम्ब थे उन्होंने अपने साहित्यिक कैरियर को किस रूप में शुरू किया। तो ये हम गलती नहीं करेंगे, भले ही वो ऐसे थे, क्या थे, एक प्रिंस ऑफ इंग्लिश एसेस्ट इनको माना जाता था, बट इन्होंने अपने लिटरेरी कैरियर की जो शुरुआत की थी वो एज आ पोइट की थी। तो ए ऑप्शन हमारा क्या होगा, सही होगा। ठीक है, अब कैसे शुरू की थी, तो लैम्ब ने सबसे पहली बार जो है पब्लिकेशन किया था आ, कब, एक इन, इंक्लूजन ऑफ फोर सोनेट लिखे थे, जिसमें कॉलरिज की पोइम ऑन वेरियस सब्जेक्ट में। और ये जब शुरू हुआ था तो सत्रह सौ छियानवे में इन्होंने अपने करियर की एज ए पोइट शुरुआत की थी एस टी कॉलरिज के साथ मिलकर के। अगला क्वेश्चन हमारा फिफ्टीन नंबर का, in the title the essay of Elia, the name Elia stands for. Elia किससे स्टैंड करता है, यानी कि एलिया नाम उपनाम किसने धारण किया, तो वो कौन थे, चार्ल्स लैम्ब थे, यानी कि सी ऑप्शन आपका क्या होगा, सही होगा। एसे ऑफ एलिया है क्या, एक कलेक्शन ऑफ एसेज है, किसके द्वारा लिखा गया, चार्ल्स लैम्ब के द्वारा लिखा गया। इसको बुक के रूप में सबसे पहली बार कब पब्लिश करवाया गया, अठारह सौ तेईस में। इसका सेकेंड वॉल्यूम कब आया था, अठारह, इसके दस साल बाद अठारह सौ तैंतीस में। किस नाम से आया था, लास्ट एसेज ऑफ एलिया के नाम से आया था। उस समय पब्लिशर कौन था, तो एडवर्ड मॉक्सिन थे। सारी चीज़ें हम एक साथ बताते चलते हैं, हमें लग रहा है कहीं कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए था। ओके, और इसको कलेक्शन पहली बार इस ये जो एसे ऑफ कलेक्शन था वो किस में अपीयर हुआ था, लंदन मैगजीन में हुआ था। ये जो एसे ऑफ कलेक्शन थे ये कब से लेकर के कब तक लिखे गए थे, तो अठारह सौ बीस से लेकर के अठारह सौ पच्चीस की समय अवधि के बीच में लिखे गए। सारी चीज़ें मैंने अप टू डेट कर दी आपको। सोलह नंबर पे अगर हम बात करें तो हु इज़ द राइटर, कौन लेखक है of the adventures of Ulysses. यहाँ पर थोड़ा समझने वाली चीज़ है कि पहले तो आपको सिंपली ये पूछा गया है कि एडवेंचर ऑफ यूलिसिस के लेखक कौन है, किसने लिखा, तो ये कोलाबरेशन वर्क था। कोलाबरेशन वर्क ऐसे था, मैरी चार्ल्स लैम्ब और मैरी लैम्ब दोनों के द्वारा इसको लिखा गया था। ओके, तो यहाँ पर ऑप्शन कौन सा, सी ऑप्शन हमारा सही होगा, बोथ। अब इसके थोड़ी सी कहानी सुनो। इससे पहले एक और कोलाबरेशन वर्क आया था इनका, चार्ल्स लैम्ब और मैरी लैम्ब, जिसका नाम था टेल्स फ्रॉम शेक्सपियर, जिसमें शेक्सपियर के ट्वेंटी प्लेज को इन्होंने ट्रांसलेट करके अपनी भाषा में लिखा था, जिसमें से चौदह ट्रेजेडी, सॉरी, चौदह कॉमेडी और छः ट्रेजेडीज को लिखा गया था। तो इसके बारे में मैं डिटेल से आपको बता भी चुका हूँ, इसलिए यहाँ पर बहुत ज़्यादा डिटेल नहीं करूँगा। आप हमारी जो थ्योरेटिकल वीडियो है जिसमें हमने चार्ल्स लैम्ब की बायोग्राफी और उनके वर्क को डिटेल किया है, उस वीडियो को ज़रूर देखिए दोस्तों।
सारी चीज़ें अपने आप समझ आने लगेंगी। तो हम इसके बारे में थोड़ा बता देते हैं आपको। जो एडवेंचर ऑफ यूलिसिस की बात कर रहे थे, ये दोनों के द्वारा पब्लिक लिखा गया, चार्ल्स लैम्ब और उनकी बहन मैरी लैम्ब के द्वारा। इसमें लैम्ब ने इसको कंपोज किया था अपनी बहन के साथ, और इससे पहले टेल्स फ्रॉम शेक्सपियर वो कंपोज कर चुके थे दोस्तों, और इसके बाद इन्होंने एडवेंचर ऑफ यूलिसिस को कंपोज किया। किसने? ये भी एक कोलैबोरेशन वर्क था, मैं बता ही चुका हूँ, जिसमें कहानी चलती है, लैम्ब जो है रिटेल्स करते हैं अपनी कहानी को, यूलिसिस जर्नी को from Troy okay to his own kingdom of Ithaca के लिए। अगला क्वेश्चन 17 नंबर, बहुत ज़्यादा डिटेल नहीं जाएंगे, नहीं तो आप बोरियत होने लगोगे, कहोगे पता नहीं एक एक क्वेश्चन पर कितना सारा बताया जा रहा है। तो 17 की अगर हम बात करते हैं, हु इज कॉल्ड, कौन कहलाता है द एसेस्ट पर एक्सीलेंस। अब यहाँ पर बहुत अच्छी बात है, एक नया वर्ड आपको सीखने को मिलेगा कि ये पर एक्सीलेंस क्या होता है। अगर हम पर एक्सीलेंस को बहुत अच्छे से एक्सप्लेन करें तो पर एक्सीलेंस हम उसको कहते हैं, आ, आप जो भी बात करेंगे वो अपने आप में सबसे बेहतर हो, यानी कि बियॉन्ड कंपैरिजन, जिसकी तुलना ही ना की जा सके, उसको हम पार एक्सीलेंस कहते हैं। ठीक है, ये कहीं नोट डाउन कर लीजिएगा, आपके लिए एकदम नया नया वर्ड है, यानी कि अपनी किस्म में सबसे अच्छा। अब जैसे हम बहुत सिंपल तरीके से पर एक्सीलेंस को समझाने का प्रयत्न करें तो हम ये कह सकते हैं, मान लीजिए आप कहीं मार्केट में जाते हो और एक साड़ी खरीदते हो, तो एक साड़ी है, हम ये बोलते हैं साड़ी अच्छी है, कई सारी साड़ियाँ हमने खरीदी, उनमें से कहा हमने कहा साड़ियाँ अच्छी हैं, लेकिन उनमें से एक साड़ी का हमने चुनाव किया, हमने कहा इसकी तुलना में बाकी सब साड़ी खा-, खराब हैं, यानी कि इसकी कंपैरिजन नहीं की जा सकती, यानी कि उन सभी साड़ियों में से आपने एक साड़ी का चुनाव करके ये बोला कि इस साड़ी, जो साड़ी तुमको बहुत अच्छी लगी, ओके, फिर आपने मुंह से उसकी तारीफ में लिखी कि इस साड़ी से बाकी साड़ियों की तुलना नहीं की जा सकती, तो इसके लिए आप कौन सा शब्द इंग्लिश में यूज करोगे, पर एक्सीलेंस। इसी तरीके से अब यहाँ पर क्यों ऐसा यूज किया गया जरा समझिएगा कि एसेस्ट पर एक्सीलेंस, इसका मतलब ये हुआ सबसे बेहतरीन निबंधकार, अर्थात चार्ल्स लैम्ब के जैसा कोई नहीं, ये कहा गया, तो इसलिए उनको एसेस्ट पर एक्सीलेंस बोला गया। क्लियर हो गया दोस्तों, पर एक्सीलेंस नहीं बोलना है। अब इंपॉर्टेंट क्यों है, क्योंकि ये PGT 2002 में पूछा गया है और तुम्हें पता ही है कि कोई भी क्वेश्चन अगर किसी एग्जाम में पूछ लिया जाए तो उसकी वैल्यू अपने आप ही बढ़ जाती है, इसलिए हमें ये समझना जरूरी था साथियों। तो ये बात कही किसने कि एसेस्ट पर एक्सीलेंस लैम्ब के लिए कही गई, Who is called, कौन कहलाता है द एसेस्ट पर एक्सीलेंस, यानी कि सबसे बेहतरीन निबंधकार, इनके जैसा कोई नहीं, पर एक्सीलेंस कौन कहलाता है? तो यहाँ पर charles lamb को बोला गया है। किसको बोला गया दोस्तों? charles lamb के लिए। इतना क्लियर। अच्छा, ये कमेंट किया किसने, आपको यही बताना है कि who is called the essayist par excellence, ये तो आपने बता दिया कि लैम्प कहलाते हैं, लेकिन ये कमेंट करने वाले लैम्प को कौन थे? तो एक ही कवि जिन्होंने इनको essayist of the prince of English essayist बोला, उन्हीं कवि, उन्हीं क्रिटिक ने जो है इनको एसेस्ट पर एक्सीलेंस बोला दोस्तों। तो उनका नाम क्या था? ह्यूज बाकर। क्या नाम था? ह्यूज बाकर, ध्यान रहेगा, ठीक है दोस्तों। अगला 18 नंबर पे, how is Lamb associated. How means कैसे, लैम्ब एसोसिएटेड मीन्स संबंधित हैं with Christ hospital. Christ hospital से मतलब किसी, आ, मरीज का दवा खाना या भर्ती होने वाला हॉस्पिटल नहीं है, बल्कि ये क्या था, या देखो इसमें ऑप्शन भी कंफ्यूज करने के लिए हॉस्पिटल के नाम पर ये ऑप्शन भी इस तरीके से दिया है PGT 2002 में कि it was a hospital where he took birth, जहां इन्होंने जन्म लिया। तो देखो कंफ्यूज करने के लिए हमको, या मान लीजिए बीमारी के दौरान इस हॉस्पिटल में इनकी मृत्यु हो गई तो, या हेयर ही वाज एजुकेटेड, तो ध्यान रखिएगा सी ऑप्शन हमारा सही होगा कि क्राइस्ट हॉस्पिटल में इन्होंने क्या ली, अपनी शिक्षा दीक्षा ग्रहण की, अपने आप को एजुकेट किया, अर्थात इनका अल्मा मैटर था कौन सा, क्राइस्ट हॉस्पिटल दोस्तों। अब यहाँ तक क्लियर हुआ, 18 नंबर तक कोई हमें लग रहा है समस्या नहीं आ रही होगी आपको। अच्छा, एक चीज़ और है कि क्राइस्ट हॉस्पिटल में इन्होंने कितने वर्ष की अवस्था में एडमिशन लिया था, आपको ये बताना है दोस्तों, कितने वर्ष के थे ये, और वो सन आपको कमेंट बॉक्स करके कमेंट में आपको बताना है कि कौन सी सन में इन्होंने अपने आप को क्राइस्ट हॉस्पिटल में एनरोल कराया। और ये क्राइस्ट हॉस्पिटल कुछ और नहीं था बल्कि क्या था, एक चैरिटी स्कूल था, ध्यान रखना। 19 number, the author of essays of Elia is, यानी कि एसे ऑफ एलिया का लेखक कौन है, तो किसके द्वारा लिखा गया, ये charles lamb के द्वारा लिखा गया दोस्तों। किसके द्वारा, charles lamb के द्वारा। charles lamb का ये क्या था, कलेक्शन ऑफ एसे था। पॉपुलरली नोन किस नाम से जाना गया, एसेज ऑफ एलिया के नाम से जाना गया। इसका पहला वॉल्यूम 1830 में आया, इसका दूसरा वॉल्यूम जिसके 10 साल बाद अर्थात 1833 में the last essays of Elia के नाम से प्रकाशित हुआ। बस इतनी सी कहानी है, कहानी की तरह याद कर लीजिए, चीज़ों को कभी नहीं भूलोगे। The praise of chimney sweeper, अब हम इस पर एक अलग वीडियो ज़रूर बनाएंगे दोस्तों, ये इम्पॉर्टेंट है, बहुत ज़्यादा इनका इम्पॉर्टेंट है, क्योंकि देखो PGT 2011 में फिर से इसी एसे से इनका आ, क्वेश्चन पूछ लिया गया है। It means ये वाला एसे आप ज़रूर स्टडी करिए, कहीं से भी कुछ अगर मिल जाए तो the praise of chimney sweeper को अलग से इसको स्टडी करिए, मोस्ट एंड मोस्ट इम्पॉर्टेंट है PGT के लिए। तो is means है क्या है, ट्वेंटी नंबर का आपको समझना है। तो जो praise of English sorry chimney sweeper है वो एक पोइम है, इलेजी है, एसे है, क्या है? तो एक एसे है दोस्तों। और किसके द्वारा लिखा गया? charles lamb के द्वारा। ऐसा कोई ऑप्शन है तो C option, an essay by Charles Lamb. इक्कीस नंबर देखो, इन विच मैगजीन, कौन सी मैगजीन में वर पब्लिश होते थे? The first series, पहली series the essay of Elia. PGT 2009 में पूछा गया, एसे ऑफ एलिया की पहली सीरीज जो है वो कौन सी मैगजीन में पब्लिश हुई, आपको ये बताना है दोस्तों। तो वो कौन सी थी? हमारी लंदन मैगजीन थी। कौन सी थी? London magazine. इक्कीस नंबर में जो एसे ऑफ एलिया था वो तुम्हें ये तो पता ही है, एक कलेक्शन ऑफ एसेज था, लिखा किसके द्वारा गया? charles lamb के द्वारा लिखा गया। और जो इसमें दी एसेज थे इस कलेक्शन में सबसे पहली बार अपीयर हुए थे काहे में? लंदन मैगजीन में, और लिखना शुरू किया था इन्होंने 1820 से। और कंटिन्यूड कब तक लिखे थे? 1825 में। इसके बाद कलेक्टेड करके इनको दो भागों में पब्लिश करवा लिया, 1823 और 1833 में। बस इतनी सी कहानी। 22 नंबर में when was Lamb born, Lamb का जन्म कब हुआ? तो 1875 में। कब हुआ charles lamb का जन्म? 1875 में, याद रखिएगा। charles lamb का जो जन्म हुआ था वो 10 फरवरी, माफ़ करना दोस्तों गलती से 1875 लिखे, 1775। कभी-कभी एक्चुअली क्या होता है, बोलते बोलते आ, लिखा कुछ और होता है और मुंह से कुछ और निकल जाता है, तो एक, एक ह्यूमन एरर होता है और नो वन कैन परफेक्ट, कोई भी परफेक्ट नहीं होता, गलतियां सभी से हो सकती हैं। तो आप उसको अपने आप से समझ जाइएगा और चीज़ों को किसी दूसरी, अगर ऐसा कहीं पर कंफ्यूजन आपको लगा करे तो कहीं दूसरी जगह से अपनी चीज़ों को, कंफ्यूजन को दूर कर लिया करो, या कमेंट में उसको करके आ, हमसे पूछ लिया करो, आ, पॉसिबल होगा तो हम ही उसको आपके उस कंफ्यूजन को दूर कर देंगे। तो ये 1775 है, बाई मिस्टेक हमारे मुंह से क्या निकल गया 1875, समझिएगा। यानी कि charles lamb का जन्म कब हुआ? सत्रह सौ में। Charles Lamb was born, अब हम डेट भी बता देते हैं तो 10 फरवरी 1775 को, लेकिन आपसे ये पूछते हैं इनका जन्म हुआ कहाँ था? इनर टेम्पल लंदन इंग्लैंड में हुआ था, ध्यान रखना। ये क्या थे? एक राइटर थे, एसेस्ट थे और पोइट थे। बेस्ट नोन, ये सबसे ज़्यादा जाने गए अपने तो एसे ऑफ इलिया के लिए और टेल्स फ्रॉम शेक्सपियर जो कि इनका कोलाबरेशन वर्क था, इसके लिए ये दूर दराज तक अर्थात ऑल ओवर द वर्ल्ड अपने आप को फेमस कर लिया, यानी कि प्रसिद्ध हो गए। दूसरा 23 नंबर, 23 नंबर की अगर हम बात करते हैं तो विच सिड्यूमन, सिड्यूमन का मतलब होता है छद्म नाम, उपनाम। कौन सा उपनाम बाद अडॉप्टेड ग्रहण किया गया बाय चार्ल्स लैम्ब के द्वारा फॉर his essays, अपने निबंधों, यानी कि जो चार्ल्स लैम्ब थे वो अपने निबंधों को अपने ओरिजिनल नाम से ना लिख ना लिखकर एक उपनाम से लिखते थे, एक छद्म, एक सिड्यूमन नेम से लिखते थे। तो वो नाम कौन सा अपनाया था? तो वो नाम क्या था? एलिया। ध्यान रहेगा कौन सा नाम था? एलिया। यानी कि चार्ल्स लैम्ब ने ये जो अडॉप्ट किया था सिड्यूमन नेम, वो अपने एसे के लिए वो क्या था? एलिया था, यानी कि एसे ऑफ एलिया इनकी बहुत ही फेमस बुक हुई। और ये एक कलेक्शन था ऑफ एसेज का जो कि 1830 में क्या हुआ, पब्लिश हुआ था। इतना क्लियर हुआ। नेक्स्ट 24 नंबर की बात करें, which of the following is not a work by Lamb. चार ऑप्शन दिए हैं, चार ऑप्शन में से कौन सा लैम्ब के द्वारा वो वर्क नहीं है? तो लला रुख, यानी कि जॉन वुडविल इनका है, द ओल्ड फैमिलियर फेसेस इन्हीं का है, हेस्टर भी इन्हीं का है। जॉन वुडविल भी आपके एग्जाम में पूछा जा चुका है, हेस्टर भी पूछा जा चुका है, ओल्ड फैमिलियर फेसेस भी पूछा जा चुका है। ध्यान रखिए, इसलिए तीनों को बहुत अच्छे से देख करके जाइए, समझ करके जाइएगा दोस्तों, ठीक है। और ये वाला जो है वो लला रुख जो है वो इनका नहीं है, तो किसका है ये? थॉमस मोर का है, और जो कि पब्लिश हुआ था 1817 में, ध्यान रखना। 25 नंबर की बात करते हैं, जो ऐसे निबंध साउथ सी हाउस है हैज़ बी रिटन बाय किसके द्वारा लिखा गया? तो साउथ सी हाउस जो लिखा गया वो चार्ल्स लैम्ब के द्वारा लिखा गया। चार्ल्स लैम्ब ने अपने एसे को लिखा था जिसका नाम था साउथ सी हाउस। इसको सबसे पहली बार pseudonym name Elia for an essay on the South Sea House से ही लिया, where he had work decade earlier, जहां वो लगभग दशकों पहले काम करते थे, वहीं इनके आ, साथ एक सहकर्मी भी काम करता था, ठीक है, एक अन्य क्लर्क भी काम करता था, और उसी के नाम को इन्होंने अपना उपनाम बना लिया।
ठीक है, तो आज के लिए दोस्तों इतना ही। अगली वीडियो में हम 26 से लेकर के 50 तक डिस्कस करेंगे, यानी कि 26 टू 50 क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे, वो हम कल डिस्कस करेंगे। आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती हो और आपकी नॉलेज को थोड़ा सा भी इन्हेंस करता हो charles lamb के बारे में, तो प्लीज़ पॉजिटिव पॉजिटिव रिमार्क ज़रूर करिएगा, जिससे कि हमें एक पॉजिटिव एनर्जी मिले और हम और बेहतर मेहनत कर सकें वीडियोस बनाने में। दोस्तों जय हिंद, जय भारत। दोस्तों हम लोगों की सीरीज चल रही थी charles lamb, और charles lamb पर आधारित पहले भी मैं दो वीडियोस बना चुका हूं। इनमें से पहले वीडियो में हमने charles lamb की बायोग्राफी को डिस्कस किया था और वो वीडियो एक डेढ़ घंटे की लगभग पूरा का पूरा वीडियो थ्योरेटिकल था, जिसमें हमने पूरी थ्योरी को कवर किया। इसके बाद हमने कल एक दूसरी वीडियो बनाई थी जो कि charles lamb के ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस यानी कि MCQs पर आधारित थी, और ये जो मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस थे वो इनके प्रीवियस ईयर में जो PGT के एग्ज़ाम में लास्ट टाइम पूछे गए हैं, यानी कि प्रीवियस ईयर्स में जितने भी PGT के एग्ज़ाम में पूछे जा चुके हैं उन सभी क्वेश्चंस को हमने इंक्लूड किया था और उस वीडियो में एक से लेकर के 25 क्वेश्चंस को इंक्लूड किया। और आज हमारी ये तीसरी वीडियो है और इस थर्ड वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे 26 से लेकर के 50 क्वेश्चंस को। दोस्तों तो वीडियो के अंत तक बने रहिएगा और ये भी सभी क्वेश्चंस जो हैं वो PGT के एग्जाम में पूछे गए हैं, मोस्ट इंपॉर्टेंट वीडियो है, तो इसीलिए इसको अंत तक ज़रूर देखिएगा दोस्तों। तो चलो हम लोग शुरुआत करते हैं 26 क्वेश्चन पर चलने के लिए। और ये रहा हम लोगों का 26 नंबर। 26 नंबर हमारा क्या कहता है दोस्तों? 26 नंबर हमारा कहता है कि हु यूज्ड, किसने प्रयोग किया द एपिथेट। एपिथेट क्या होता है? एक विशेषण या किसी की विशेषता बताने के लिए हम इस शब्द का इस्तेमाल करते हैं और इसका जो सिमिलर वर्ड होता है वो सॉब्रिक्यूट होता है। याद रखिएगा S O B R I Q U E T, sobriquet word use करते हैं इसी के सिमिलर के लिए। तो अगर कभी भी हमारा सोनानिम पूछा जाए कि एपिथेट का सोनानिम क्या होता है, तो सॉब्रिक्यूट। सॉब्रिक्यूट भी किसी की विशेषता बताने के लिए आ, इस शब्द का यूज किया जाता है। तो इतना क्लियर हो गया। तो एपिथेट मीन्स हमने क्या बताया, किसी की विशेषता बताने के लिए, यानी कि ये विशेषण है। और कौन से विशेषता बताने वाले शब्द कौन से, जेंटल हार्टेड चार्ल्स। ये किसने, ये विशेषता बताने वाले शब्दों को किसने यूज किया फॉर चार्ल्स लैम्ब, यानी कि चार्ल्स लैम्ब के लिए। तो वो व्यक्ति कौन था यूज करने वाला? कॉलरिज था। कॉल्स, एस टी कॉलरिज ने, सैमुअल टेलर कॉलरिज ने यूज्ड प्रयोग किया द एपिथेट, यानी कि विशेषता बताने वाले शब्द। और वो विशेषता बताने वाले शब्द कौन से थे? जेंटल हार्टेड चार्ल्स कह करके पुकारा। ये उनकी जो है तारीफ में एस टी कॉलरिज ने शब्द कहे थे। किसकी तारीफ में? चार्ल्स लैम्ब की तारीफ में। किसने कहे? एस टी कॉलरिज ने। क्या कहा? जेंटल हार्टेड चार्ल्स कहा। किसकी तारीफ में बोले ये शब्द? तो चार्ल्स लैम्ब की। अगला 27 नंबर हमारा क्वेश्चन क्या है? विच रोमांटिक नॉवेल, कौन सा रोमांटिक नॉवेल इज मीन्स है? यानी कि अब पहली बात तो ये समझना है आपको कि चार्ल्स लैम्ब के द्वारा, by Charles Lamb, Charles Lamb के द्वारा कौन सा रोमांटिक नॉवेल है इन चारों में से। तो इन चारों में से चार्ल्स लैम्ब के द्वारा जो रोमांटिक नॉवेल लिखा गया वो कौन सा है? रोजामंड ग्रे, यानी कि रोजामंड ग्रे को लिखा गया है। थोड़ा सा समझिए ये रोजामंड ग्रे क्या है। रोजामंड ग्रे जो पब्लिश हुआ था वो 1798 में, किसके द्वारा? चार्ल्स लैम्ब के द्वारा। और ये इनका एक कैसा नॉवेल था? रोमांटिक नॉवेल था, रोमांस से भरा हुआ था। और ये जो नॉवेल लिखा गया था वो इनके first period of literary career में लिखा गया, यानी कि उनके लिटरेरी कैरियर की लगभग शुरुआत ही हो रही थी चार्ल्स लैम्ब की, तभी उन्होंने इस रोमांटिक नॉवेल को लिखा। चार्ल्स लैम्ब ने कौन से रोमांटिक नॉवेल को? रोजामंड ग्रे को। और ये क्वेश्चन हमारा PGT के 2003 में पूछा गया है। अगला 28 नंबर क्या कहता है? Mrs Battle's opinion on waste. ये क्या है? एक ऐसे है चार्ल्स लैम्ब का, कौन सा? Mrs Battle's opinions on waste is an essay, एक निबंध है डैट जो हैज डिलाइटेड, यानी कि खुशियाँ प्रदान करता है जनरेशन्स मीन्स पीढ़ियों को। जैसे हमारी पीढ़ी, आने वाली पीढ़ी क्या है, पीछे बीत गई पीढ़ी क्या है, तो उसे जनरेशन कहते हैं इंग्लिश में। जनरेशन ऑफ रीडर्स, पाठकों की। इसको समझने के लिए आप ऐसे कह सकते हो कि मिसेस बैटल ऑफ वेस्ट, जो इन्होंने ओपिनियन दी थी, Mrs Battle's opinion on waste, एक निबंध है जिसने पाठकों को, रीडर्स की पीढ़ियों को प्रसन्न किया है। यानी कि इस नॉवेल को पढ़ कर के आने वाली जो हमारी रीडर्स हैं, पाठक हैं या उनकी पीढ़ियां हैं, उनको हमेशा खुशी मिलती रहेगी। ओके, हम इसे इसमें ढूंढते हैं, यानी कि charles lamb के द्वारा लिखे गए कौन से ऐसे में इसको देखते हैं। तो ये किस में पब्लिश हुआ था आपको ये बताना है आंसर इसका 28 नंबर का, अर्थात ए वाला ऑप्शन हमारा क्या होगा, सही होगा दोस्तों। किसमें, एसे ऑफ एलिया जो कि charles lamb के द्वारा लिखा गया था, ये उसी में दोस्तों छपा, एसे ऑफ एलिया में। क्लियर हो गया इतना। अगला देखो next 29 number, Lamb's essay of Elia, जो लैम्ब के द्वारा first volume essay of Elia का पब्लिश करवाया गया था। और ये, आ, first essay, आ, essay of Elia कब पब्लिश करवाया गया था, 1823 में, ध्यान रखना, ठीक है। वर रिटन लिखा गया इन कब, 1820 से लेकर के 1830 23 के बीच में जितने भी एसेज लिखे गए वो सभी essay of Elia first publication first volume में इनको पब्लिश करवाया गया था। तो पहली चीज़ उन्होंने ये कही कि जो एसे ऑफ एलिया था वो कब पब्लिश हुआ था, वो 1823 में पब्लिश हुआ था। और इन्होंने निबंधों को लिखना कब शुरू करा था, 1820 से लेकर के 1825 तक। और इस बीच में जितने भी एसेज लिखे गए उन सभी एसेज को इन्होंने फर्स्ट और सेकंड वॉल्यूम में क्या कराया, पब्लिश करवाया। तो उसी का जो फर्स्ट वॉल्यूम था वो 1823 को पब्लिश करवाया था और इसके 10 साल बाद इन्होंने लास्ट एसे ऑफ एलिया के नाम से इन्होंने सेकेंड वॉल्यूम पब्लिश करवाया, वो 1833 में साथियों। क्लियर हो गया इतना। तो यहाँ पर उन्होंने यही तो पूछा है, कुछ और when were the last essays of Elia जो पब्लिश हुआ था, लिखा गया था, वो कब लिखा गया था, तो 1833 में, यानी कि सी वाला ऑप्शन हमारा सही होगा। और 30 नंबर क्वेश्चन की बात करते हैं, apart from tales of Shakespeare. Apart from का मतलब होता है के अलावा, टेल्स फ्रॉम शेक्सपियर के अलावा charles lamb ने वर्क, यानी कि उनका एक वर्क था फॉर चिल्ड्रन, बच्चों के लिए, ओनली इंक्लूड्स करता है, वो वर्क कौन था, कौन सा था, आपको ये बताना है। यानी कि शेक्सपियर की कहानियों के अलावा बच्चों के लिए charles lamb ने कौन सा वर्क लिखा, यानी कि इन चारों में से charles lamb के द्वारा लिखा गया कौन सा ऐसा वर्क है जो बच्चों के लिए लिखा गया, तो वो कौन सा वर्क था। एक तो इनका टेल्स फ्रॉम शेक्सपियर तो था ही था, और इसी के तुरंत बाद The adventures of Ulysses आया था दोस्तों। कौन सा? द एडवेंचर्स ऑफ यूलिसिस, भूलिएगा मत, यानी कि टेल्स फ्रॉम शेक्सपियर के बाद तुरंत बाद बच्चों के लिए जो इनका एसे आया था वो एडवेंचर्स ऑफ यूलिसिस था, और जिसमें एडवेंचर्स ऑफ यूलिसिस में यूलिसिस की जर्नी दिखाई जाती है ट्रॉय से लेकर के और उनके किंगडम इथाका तक की। ठीक है दोस्तों, और ये पूरा का पूरा जो बुक थी, पूरी बुक थी, वो बहुत पॉपुलर थी, और ये सिर्फ और सिर्फ अडल्ट्स के बीच में पॉपुलर नहीं थी, बल्कि ये बच्चों के बीच में भी बहुत ज़्यादा पॉपुलर बुक थी इनकी। ये दो बुक्स बहुत पॉपुलर हुई और इनसे इन्हें बहुत प्रसिद्धि भी मिली चार्ल्स लैम्ब के लिए। पहली, और ये दोनों ही बुक्स जो हैं वो कोलाब्रेशन में लिखी गई थी, यानी चार्ल्स लैम्ब ने अपनी बहन मैरी लैम्ब के साथ मिलकर के लिखी। कौन-कौन सी? एक तो टेल्स फ्रॉम शेक्सपियर और दूसरा एडवेंचर्स ऑफ यूलिसिस। 31 नंबर हमारा क्या कहता है, हु रोट, किसने लिखा टेल्स फ्रॉम शेक्सपियर को? देखो वही फिर से आ गया, तो किसने लिखा? चार्ल्स लैम्ब ने। आपको रट जाना, दो वीडियो अगर दो घंटे के लिए देख लोगे तो चार्ल्स लैम्ब आपको रट जाएँगे, ध्यान रखना। चार्ल्स यानी कि the tales from Shakespeare publish कब हुई इतना बता दो, 1807, याद रखना। ठीक है, इसके बाद में ये किसके द्वारा लिखी गई? चार्ल्स लैम्ब और मैरी लैम्ब ने इनसे कोलाब्रेशन में लिखी थी। अब आगे 32 नंबर में देखो, who called, who is called the prince of English essayist? The prince of English essayist कौन अंग्रेजी निबंधकारों का राजकुमार कहा जाता है? तो the prince of English essayist किसको कहा जाता है? चार्ल्स लैम्ब को। और सर फ्रांसिस बेकन को क्या कहा जाता है? फादर ऑफ इंग्लिश एसेस्ट। ठीक है, अगला 33 नंबर देखो, who has written the essay, निबंध किसने लिखा? The old ventures of inner temple. जो old ventures of inner temple है ये वाला निबंध किसने लिखा? यानी कि इनर टेम्पल, तो ये किसने लिखा? ये भी चार्ल्स लैम्ब के द्वारा लिखा गया। किसके द्वारा लिखा गया? चार्ल्स लैम्ब, याद रखिए। The old venture of the inner temple जो कि लिखा गया चार्ल्स लैम्ब के द्वारा। और लैम्ब क्या है? एक इंग्लिश राइटर, और इन्होंने अपने करियर की शुरुआत की तो एज अ पोइट की, साथ ही साथ ये एसेस्ट भी हैं, और ये बेस्ट सबसे ज़्यादा जाने जाते हैं तो अपने एसे ऑफ इलिया के लिए जाने जाते हैं।
चौंतीस नंबर हमारा essay of Elia is means है, कैसा है? तो एक practical autobiography graphical sorry practically autobiographical fragments है। इसका अर्थ क्या हुआ कि एसे ऑफ एलिया जो निबंध हैं वो व्यवहारिक रूप से आत्मकथात्मक अंश हैं। प्रैक्टिकली व्यवहारिक रूप से ऑटोबायोग्राफिकल यानी कि आत्मकथात्मक और फ्रेगमेंट्स अंश होता है, अर्थात टुकड़े टुकड़े या खंड करना। ओके, तो आत्मकथात्मक अंश हैं इनके, इसमें देखने को मिलती है, या पूरी आत्मकथात्मक देखने को ही मिलती है एसे ऑफ एलिया। अब पैंतीस नंबर देखिएगा, which of the following is not an essay by Charles Lamb. चार एसेज के नाम दे रखे हैं, इनमें से कौन सा एसे जो है वो चार्ल्स लैम्ब के द्वारा नहीं लिखा गया है? तो इनमें से कौन सा है? सी वाला, गोइंग टू जर्नी। तो गोइंग टू जर्नी फिर किसके द्वारा लिखा गया है? हम बता देते हैं, ये विलियम हैजलेट के द्वारा लिखा गया, विलियम हैजलेट के द्वारा। और विलियम हैजलेट ने गोइंग ऑन आ जर्नी लिखा था अठारह सौ बयासी में। कब लिखा था? अठारह सौ बयासी में। अगला छत्तीस नंबर हमारा कहता है ए से निबंध रिटर्न लिखे गए achieved height new with essay of Elia, और ये झारखंड PGT 2017 में पूछा गया है, यानी कि चार्ल्स लैम्ब्स एसे कौन से थे? एसे ऑफ एलिया किसके थे? चार्ल्स लैम्ब के। तो इसे समझो, जो ऐसे राइटिंग में इन्होंने एक नई ऊंचाई को छुआ था चार्ल्स लैम्ब ने, और किससे? एसे ऑफ एलिया से। हम बता चुके हैं एसे ऑफ एलिया इनकी बहुत ही प्रसिद्ध वर्क था, यानी कि निबंधों का संग्रह था, जिसको दो वॉल्यूम्स में इन्होंने पब्लिश करवाया, अठारह सौ तेईस और अठारह सौ तैंतीस। ये क्या था? कलेक्शन ऑफ एसेज। ध्यान रखना क्या है एसे ऑफ एलिया, क्या है? एक कलेक्शन ऑफ एसेज है, किसका है? चार्ल्स लैम्ब का। ये क्वेश्चन थोड़ा बड़ा है लेकिन समझिएगा सैंतीस नंबर को। इसमें क्या है, एक वर्क है इनका ड्रीम चिल्ड्रन। कौन सा है? ड्रीम चिल्ड्रन, जो कि डे ड्रीम लिखा था इन्होंने, एक रेवर रेवर लिखा था। तो उसकी कुछ लाइनें हैं लंबी सी, ज़रा मैं इसको एक्सप्लेन कर देता हूँ, तुम्हें समझा देता हूँ तेज़ी से। और जब and while I stood gazing both the children gradually grow fainter to my view, receding and still receding till nothing at last but two mournful feathers were seen in the Uttermost distance which without speech strangely impressed upon me the effect of speech. इतना लंबा फुल स्टॉप है, जरा समझो। जब मैं और जब मैं टकटकी लगाए खड़ा रहा, जब मैं एकदम बिना पल के जो झपकाए वहाँ पर खड़े खड़े देखता रहा, तो दोनों बच्चे धीरे धीरे मेरे दृष्टिकोण से ओझल होते गए। जैसे जैसे वो दूर जाते गए वैसे वैसे मेरे दृष्टिकोण से ओझल होते गए, पीछे हटते हुए और फिर कुछ भी नहीं होने तक फिर भी पीछे हटते हुए दो अलग-अलग दूरियों पर देखा जो बिना भाषण के अजीब तरह से मुझ पर प्रभाव डालते थे। हम ना तो एलिस के, क्या लिखा है, we are not of Alice, हम ना तो एलिस के, nor of thee nor are we children at all. कितना अच्छा बोला, हम ना तो एलिस के हैं, ना तुम्हारे हैं, और ना ही हम सभी बच्चे हैं, और ना ही हम सभी बच्चे हैं। We, we children at all, we are nothing less than nothing and dreams, अर्थात हम कुछ भी नहीं और सपनों से कम नहीं हैं, हम कुछ भी नहीं और सपनों से कम नहीं हैं। यानी कि from which work have the above line been taken, उपरोक्त पंक्तियों को किस वर्क से, कौन से वर्क से लिया गया है, आपको ये बताना है दोस्तों। तो ये इसका ए वाला ऑप्शन सही होगा, आ, ड्रीम चिल्ड्रन से ली गई लाइनें हैं ये। द रिवायर, रिवायर का मतलब होता है डे ड्रीम। अड़तीस number, the word Elia is associated with, यानी कि जो ईलिया वर्ड है वो किससे संबंधित है, आपको ये बताना है। तो ये किससे संबंधित है, charles lamb से, यानी कि सी ऑप्शन इसका भी आपका क्या होगा, सही होगा। और चार्ल्स ने सबसे पहली बार इस सिड्यूम, इस उपनाम ईलिया को अपने ए से द साउथ सी हाउस में, जो साउथ सी हाउस में एक इनके साथ में काम करने वाला सहकर्मी था, उससे अडॉप्ट किया। ठीक है, इटालियन मैन था जो कि इन्हीं के साथ, charles lamb के साथ ही, आ, साउथ सी हाउस में वर्क करता था। अगला क्वेश्चन देखो, Tales from Shakespeare is written by, ये जो टेल्स फ्रॉम शेक्सपियर है वो किसके द्वारा लिखी गई, और आपको ये भी बताना है कमेंट बॉक्स में करके कि जो टेल्स फ्रॉम शेक्सपियर है वो कब लिखी गई, कब पब्लिश करवाई गई, किसके द्वारा लिखी गई, ये तो मैं बता देता हूँ, charles lamb के द्वारा लिखी गई। लेकिन आपको ये पब्लिश कब हुई ये आपको बताना है दोस्तों। और ये भी बताना है ये किन दो लोगों ने मिलकर के लिखा था, यानी कि ये कोलाबरेशन वर्क है और कोलाबरेटेड वर्क में किसके सहयोग से किन दोनों ने आपस में मिलकर के इस टेल्स फ्रॉम शेक्सपियर को लिखा।
उन दोनों लोगों के नाम प्लस में ये कैसी बुक है, अडल्ट बुक है या चिल्ड्रन बुक है, बच्चों के लिए या वयस्कों के लिए लिखी गई। चालीस नंबर पे man is a gaming animal, he must always be trying to get the better in something or other. मनुष्य एक जुआ खेलने वाला जानवर है जो हमेशा किसी ना किसी चीज़ में बेहतर करने की कोशिश करता रहता है, बेहतर करने की कोशिश करता रहता है। और ये फेमस कोट कहाँ से लिया गया आपको ये बताना है। <coughs> माफ़ करना दोस्तों, ये चालीस नंबर पे आपको बताना है, बी पॉइंट इसका सही होगा, एसे ऑफ एलिया। दोस्तों कहाँ से लिया गया, यानी कि ये जो फेमस कोटेशन है वो एसे ऑफ एलिया से ली गई है, जो कि चार्ल्स लैम्ब के द्वारा लिखा गया। और ये एक कलेक्टेड ऑफ एसेज हुआ और है, और ये पहली बार पब्लिश हुआ था 1823 में, दूसरा इसका सेकेंड वॉल्यूम अठारह दस साल बाद 1833 में। इकतालीस नंबर क्वेश्चन कौन सा कहता है, चार्ल्स लैम्ब ने अडॉप्ट किया, अडॉप्टेड the name Elia कहाँ से, विच वाज डेट ऑफ, वो कौन सा था, तो इन्होंने कहा एक इटालियन क्लर्क था at the South Sea House. इनके आ, साथ द साउथ सी हाउस में काम करने वाला एक इटालियन क्लर्क था, उसी से इन्होंने इस उपनाम को अडॉप्ट किया दोस्तों। अगला <clears throat> बयालीस नंबर क्या कहता है, <clears throat> लैम्ब स्पीक्स, लैम्ब कहते हैं ऑफ his father, अपने पिता से, अंडर द नेम ऑफ, किस नाम से। ओके, तो हमने जब आपको थ्योरेटिकल पोर्शन पढ़ा रहे थे तब हमने आपको बताया था कि लैम्ब ने आ, speak of his father under the name, कौन से नाम से पुकारा अपने पिता को, तो लोवेल नाम से, यानी कि ए वाला इसका क्या है आंसर है दोस्तों। अगला बयालीस नंबर पे, अच्छा लोवेल वाला हो गया। तैतालीस नंबर पे देखो, लैम्प्स राइट, लैम्ब राइट्स, आज चार्ल्स लैम्ब लिखते हैं अबाउट बारे में, his sister अपनी बहन के बारे में, इन his एसे अपने निबंध, और उनके कौन से निबंध की बात हो रही है, ड्रीम चिल्ड्रन की, अंडर द नेम ऑफ किस नाम से लिखते हैं दोस्तों। तो ये भी हमने थ्योरेटिकल पोर्शन में बताया था कि आ, जो चार्ल्स लैम्ब होते हैं वो डे ड्रीम चिल्ड्रन में अपनी बहन को किस नाम से कैरेक्टराइज करते हैं, तो कजिन ब्रिजेज, ब्रिजेट के नाम से। तो ये भी हमने जब आपको थ्योरेटिकल पोर्शन पढ़ा रहे थे तो हमने बताया था चार्ल्स लैम्ब ने अपना उपनाम जो है वो इलिया रखा और इनकी बहन मैरी लैम्ब ने अपना उपनाम कजिन ब्रिजेज रखा, ठीक है, ब्रिजेट रखा दोस्तों।
चवालीस नंबर क्वेश्चन कौन सा है? इन विच ऐसे कौन से निबंध में we came to know हमको पता चलता है ऑफ लैम्प्स charles lamb के अनसक्सेसफुल लव अफेयर के बारे में विद एलिस विंटरटन के हुज एक्चुअल नेम जिनका वास्तविक नाम क्या था, एन सिमोन्स था। वाज एन, तो एन सिमोन्स के साथ इनके love affair, unsuccessful love affair के बारे में पता चलता है। तो वो ऐसा कौन सा ऐसे था जिसको पढ़ कर के हमको ये जानकारी मिलती है कि इनका एक लव एन सिमोन्स के साथ एक लव अफेयर था और एन सिमोन्स का एक्चुअल नाम ये था, एक नाम इसका मतलब एलिस विंटरटन भी था, ध्यान रखिएगा। तो ये कौन सा ड्रीम चिल्ड्रन को पढ़ करके पता लगता है, यानी कि डी वाला ऑप्शन हमारा क्या होगा, सही होगा। पैंतालीस नंबर को लैम एज एन एसेस्ट, अगला क्वेश्चन हमारा लैम एज एन एसेस्ट एक निबंधकार के रूप में वाज मच इन्फ्लुएंस्ड बहुत ज़्यादा प्रभावित थे बाई से, किससे, तो ए ऑप्शन हमारा सही होगा, यानी कि सर थॉमस ब्राउनी से। Who says, कौन कहता है, Lamb's style is inseparable from his humour. Lamb का जो स्टाइल है वो इनसेपरेबल है फ्रॉम his humour, अपने ह्यूमर से, of which it is the expression. ये बात कौन कहता है, तो ह्यूज बेकर कहते हैं। और ह्यूज बेकर ने इनके बारे में कई कमेंट दिए हैं दोस्तों। अगला लैम्ब यूजेज, लैम्ब ने प्रयोग किया द इमेजिनरी नेम, एक काल्पनिक नाम, ओके, टेस्टेसिया और क्रेसेरेसिया, ओके, ये कहाँ यूज किया, तो इन्होंने आप बैचलर कंप्लेंट में दोस्तों। अगला लैम्ब की एक पोइम है the old familiar faces is concerned with, जो ओल्ड फैमिलियर फेसेस है वो किससे संबंधित है, ए ऑप्शन आपका सही होगा the death of Lamb's mothers, यानी कि इस वाले पोएम में द ओल्ड फैमिलियर फेसेस में इनकी माँ की डेथ के बारे में बताया जाता है, ठीक है, उससे संबंधित है। उनचास नंबर हमारा लैम्ब का जो वर्क है एम मिस्टर एच इज, वो कैसा है, पोएम है, ट्रेजेडी है, अ फार्स इन प्रोज है। तो दोस्तों सी ऑप्शन आपका सही होगा, अ फार्स इन प्रोज। और आज की वीडियो का <clears throat> लास्ट जो हमारे द्वारा एक्सप्लेन किया जाएगा। Lamb's Sutton in search of a wife is a, क्या है, एक ह्यूमरस बैलड है इनका। तो कभी-कभी पूछ लिया जाता है कि charles lamb ने एक ह्यूमरस बैलड लिखा, उसका क्या नाम है, तो आप याद रखोगे Sutton in search of a wife, ये इनका क्या है, एक ह्यूमरस बैलड है दोस्तों। और आपको इस आज का आखिरी क्वेश्चन जो कि आपको कमेंट बॉक्स में इसका आंसर देना है, तो please answer in comment box. और इसका आंसर क्या होगा मैं एक्सप्लेन कर देता हूँ। charles lamb का जो पोएटिक ड्रामा है जॉन वुडविल, ओके, वो क्या है? A tragedy was initially titled, चार ऑप्शंस आपके सामने दिए गए हैं, इन चारों ऑप्शंस में से कौन से टाइटल से इस ट्रेजेडी को आ, बताया गया? चार में से कोई एक सही है दोस्तों, उस सही वाले का जो है आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है। तो आज के लिए इतना ही साथियों, जय हिंद, जय भारत।